ग्रहण काल से बिल्कुल ना घबराएं। हो सके तो स्नान करिएगा सुबह उठने के बाद, लेकिन स्नान के जल में एक चम्मच गंगा जल मिलाइए, संपूर्ण घर में गंगा जल का छिड़काव करिए। जरूरतमंद लोगों को कपड़े का दान और खिचड़ी का दान, चावल का और सफेद वस्तुओं का दान आपको जरूर करना है, जैसे दूध, दही, घी, शहद, शक्कर आप दान कर सकते हैं। कहीं ना कहीं ये छोटी-छोटी चीजें दान करने से आप देखेंगे कि आपको प्रभाव दिखने लगा है, कहीं ना कहीं आपको शुभता मिलेगी। और आप चाहते हैं कि आप शुभता जरूर पाएं, भगवान शिव की उपासना आपको लगातार करते रहना होगा, चाहे आप किसी भी राशि के हों। अगर मेष राशि के हैं तो मन स्थिति थोड़ा गड़बड़ हो जाएगी, तो सफेद चंदन और थोड़े से सफेद फूल डालकर अपने जल में थोड़ा सा उसका स्नान कर लीजिएगा, शिव उपासना कर लीजिएगा, क्योंकि आप ही की राशि और आप ही के नक्षत्र में ग्रहण लगने जा रहा है।
जी।
तो इस समय आपको थोड़ा सा अपने आप को संयमित और व्यवस्थित रखने का जो प्रयास बिल्कुल जारी रखना होगा।
बिल्कुल, तो संयमित रखना होगा, व्यवस्थित रखना होगा, मन को स्थिर रखना होगा।
बिल्कुल।
अगर कहीं पर भ्रम की स्थिति उत्पन्न हो रही है तो उससे बचने का प्रयास करना होगा। और जो विशेष रूप से शिरोमणि सचिन जी जो पहली पंक्ति से जिस बात पर जोर दे रहे हैं कि अगर मुमकिन हो तो ध्यान करें, मनन करें, और अगर आपके लिए संभव हो तो कुछ मंत्र ऐसे हैं जिनका अगर आप उच्चारण करेंगे तो इस वक्त बहुत ठीक रहेगा आपकी आपकी सेहत के लिए भी और आपके भविष्य के लिए भी। लेकिन इसके साथ साथ मैं ये भी समझना चाहता हूं शिरोमणि सचिन जी और करिश्मा जी आप दोनों से कि ये जो ज्योतिष गणना है ये किस तरह से चलती है, क्योंकि वैज्ञानिक आधार पर भी ये पता चल जाता है कि अगला जो ग्रहण है चाहे सूर्य का हो या चंद्र का हो, किस तिथि को होगा, कितने बजे होगा।
जी।
लेकिन हम ज्योतिषीय गणनाओं के आधार पर किस तरह से ये प्राप्त कर पाते हैं कि आज हम बैठे हैं, अगला चंद्र ग्रहण भी बता सकते हैं, अगला सूर्य ग्रहण भी बता सकते हैं, ये गणनाएं हम कैसे करते हैं?
बिल्कुल। देखिए, कालखंड की बात करें तो हमारा जो पंचांग होता है, तिथि, वार, नक्षत्र, मुहूर्त, और इस तरीके से हम जब तिथियों की, काल की, नक्षत्र की, समय की जब गणना करते हैं तो उसके आधार पर हम संपूर्ण तिथियों का आकलन करके चंद्रमा और केतु के, राहु और केतु के, और सूर्य और केतु और सूर्य राहु के मिलने का समय हम देख सकते हैं। तो ऐसे में जब उनका कटाव होता है, जिस पर राहु और केतु का निर्माण होता है, वहीं पर से हमें पता चल जाता है कि आज इस दिन, इस वक्त, इस समय, इस क्षेत्र में और इस इस दिशा और दशाओं के अंदर चंद्र ग्रहण या सूर्य ग्रहण लगेगा। ये तो रही बात पंचांग की। वैज्ञानिक तौर पर आजकल जैसा कि प्रतीक भाई बता रहे थे, करिश्मा जी बता रहे थे, राहु का प्रभाव है, तो कंप्यूटर ने जो है थोड़ा सा, लैपटॉप ने जो है, सॉफ्टवेयर ने जो है अपना स्थान घेर लिया है। तो ऐसे में लोग पंचांग को जरा कम आजकल देखते हैं। पंचांग जो है आजकल आधुनिक हो गया है, आजकल सॉफ्टवेयर का निर्माण हो गया राम जी, उसी के आधार पर लोग एक क्लिक करते हैं और संपूर्ण जानकारी व्यक्ति विशेष के सामने आ जाती है। तो ये तो रही राहु की बात, उसके आधार पर भी और पंचांग के आधार पर भी आप दोनों चीजों को जो है मिलाकर समय काल तिथि की गणना कर सकते हैं और आपको बखूबी पता चल जाएगा कि आने वाली तिथि को चंद्रमा किस डे पर या किस नक्षत्र के अंदर जाएंगे, कितने बजे वो जाएंगे, कितने समय कितने क्षण पर जाएंगे, ये आप बहुत आसानी से जान सकते हैं।
बिल्कुल, यहाँ से लगभग 24 से 25 मिनट और बचे हैं जब चंद्र ग्रहण शुरू हो जाएगा। ये चंद्र ग्रहण बताया जा रहा है कि आंशिक है, लेकिन इसके परिणाम विजिबल हो सकते हैं। वो ऐसे परिणाम हो सकते हैं जिनमें काफ़ी नुकसान भी हो सकता है, कुछ जगह विनाश भी हो सकता है और दुनिया के कुछ हिस्सों में इसका विशेष रूप से असर पड़ सकता है। इस तरह की जानकारी हमारे पास जो विशेषज्ञ हैं इस विषय के वो बता रहे हैं। लेकिन करिश्मा जी, हम जब इसके अगले चरण की बात करते हैं, आपने बताया कि अगले कुछ दिनों तक, लगभग 40 दिनों तक हम इसका असर देखते हैं। शुरुआत के 14 दिन ज़्यादा असर देखते हैं, लेकिन शुरुआत से अगर हम बात करें कि कल सुबह जब होगी, जो लोग अभी सो गए हैं वो जगेंगे, उनके लिए किस तरह से ये ग्रहण जो है वो आ, असरदार होगा या आ, असरकारक होगा?
देखिए, चंद्रमा जो होता है मन का कारक होता है। हम इसी चीज़ बहुत बार इस बार हमने रिपीट करी है, क्योंकि हम ये बार बार अपने दर्शकों को बताते हैं कि हर एक ग्रह का अपना ही एक अलग प्रभाव होता है, चाहे वो शनि हो, चाहे वो बृहस्पति हो, चाहे वो बुध हो, चाहे वो राहु हो, चाहे वो केतु हो। तो इसी तरह से चंद्रमा जो है मन को जो है बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट करता है, रिफ्लेक्ट करता है मन को। अब सुबह जब आप उठेंगे तो कहीं ना कहीं बहुत सारे लोग जो होते हैं, कभी हमने आपने भी ऐसा कभी महसूस किया होगा, जब आप सुबह उठते हो तो आपका मूड अपने आप ही ठीक नहीं होता, अपने आप ही आप अपसेट होते हैं। तो ऐसा बहुत बार होता है।
हम्म बिल्कुल।
तो कहीं ना कहीं इस तरह की परिस्थितियां बन सकती हैं। बहुत ज़्यादा इस चीज़ को लेकर के सोचने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जब ये स्थितियां बनती हैं तो लोग क्या करते हैं, वो किसी अलग ही जोन में चले जाते हैं। वो अपनी जो भी परेशानियां हैं, जो भी प्रॉब्लम्स हैं, उनको वो बहुत बड़ी दिखने लग जाती है, जबकि डेली लाइफ में रात तक भी वो उस चीज़ को लेकर के सेटल होंगे, मगर सुबह उठ करके वो प्रॉब्लम्स बहुत बड़ी दिखेंगी। तो ये चीज़ें आपको बिल्कुल नहीं करनी है, क्योंकि ये जो घबराहट उत्पन्न होगी, जो फ्रस्ट्रेशन उत्पन्न होगी, जो डिप्रेशन, जो तनाव आएगा, वो चंद्रमा और राहु की स्थिति की वजह से आता है। चंद्रमा इस समय पे पीड़ित होगा, क्योंकि चंद्रमा को जब मोक्ष प्राप्त होगा तो उसके बाद ही तो आप स्नान दान करेंगे, सारी चीज़ें करेंगे। तो कहीं ना कहीं सुबह जब आप उठेंगे तो चंद्रमा को मोक्ष प्राप्ति हो चुकी होगी, सूर्योदय हो चुके होंगे। तो आप सूर्य, नए सूर्य की नई किरणें आप लें और साथ साथ उनकी पॉजिटिविटी आप ग्रैब करें। इसके अलावा अपने घर की साफ सफाई करें। साफ सफाई करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो, हो जाता है चंद्र ग्रहण के ठीक बाद। इसके बाद आप स्नान करें, स्नान में गंगा जल ज़रूर मिला लें, क्योंकि अब आप ये सोचेंगे कि सचिन जी ने भी कहा, मैंने भी कहा, प्रतीक जी भी कह रहे थे कि थोड़ा सा गंगा जल मिला लो। अब थोड़ा सा गंगा जल मिलाने का अर्थ ये नहीं है कि वो क्या काम करेगा।
गंगा जल की एक एक बूंद जो है वो चाहे आप कितना ही लीटर पानी ले लीजिए वो गंगा जल बना देती है। तो कहीं ना कहीं एक चम्मच भी गंगा जल आपके पूरे स्नान के जल को गंगा जल समान बना देगा। बल्कि मैं तो ये अपने दर्शकों को सजेस्ट करती हूँ, ये तो मैं आपको सभी को कहती हूँ कि आपकी जो पानी की टैंकी है उसमें थोड़ा सा गंगा जल डाल ही दीजिए, वो आपके लिए डेली के यूज़ के लिए जो है कहीं ना कहीं गंगा जल समान ही काम करेगा। मगर आप इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि वेस्ट के लिए आप उस टैंकी को यूज़ ना करें, स्नान के लिए यूज़ करें, खाने के लिए यूज़ करें, ये चीज़ें ज़्यादा ध्यान रखने वाली होती हैं। इसके अलावा आप सफाई करें, मंदिर के कपाट खोलें, भगवान की प्रतिमा को आप स्वच्छ करें, गंगा जल का छिड़काव करें, क्योंकि कहीं ना कहीं वहीं से हम जुड़ते हैं, वहीं से हमारी सारी पॉजिटिविटी जो एनर्जी हम क्रिएट करते हैं वहीं से ही उच्चारण करते हैं। क्योंकि आपने देखा होगा मंदिर के ऊपर एक त्रिकोण शेप का जो हम कुंभ कहते, कुटुंब कहते हैं, वो होता है, टोम होता है। तो कहीं ना कहीं वो चीज़ जो होती है वो इसलिए होती है क्योंकि जो त्रिकोण होता है वो कहीं ना कहीं हमें जोड़ देता है, एक सकारात्मकता से जोड़ता है, हमें ब्रह्मांड से कनेक्ट करता है। तो कहीं ना कहीं इस तरह से इसीलिए ही आपको मंदिर की सफाई करना बहुत ज़्यादा आवश्यक है। भगवान की प्रतिमा को जो है आप गंगा जल से छिड़काव करके साफ करें और कहीं ना कहीं इसके बाद जो है आप ध्यान करें, पाठ पूजा करें, घर में दीपक जलाएं, देसी घी का शुद्ध दीपक दीपक जलाएं और अगर हवन कर सकते हैं तो हवन कर लीजिए, नहीं कर सकते तो कोई बात नहीं, कोई इसमें फिर भी कोई घबराने वाली बात नहीं है। इसके बाद आप जो है घर में धूप दीप अगरबत्ती ये सारी चीज़ें जला करके अपने घर को स्वच्छ करें, शुद्ध करें, भगवान के मंत्रों का उच्चारण करें, शिवालय में जाएं। संडे का दिन वैसे ही है, तुलसी तो वैसे भी नहीं आप तोड़ सकते, तुलसी में कहते हैं रविवार को जो है पानी भी नहीं दिया जाता है, तो इसलिए तुलसी उपासना मैं नहीं कहूँगी आप सबको करने के लिए। शिवालय में जाइए, भगवान शिव की उपासना करें, शिव जी पर आप जो है दूध अर्पित करें, दूध दूध अभिषेक करें, जलाभिषेक करें, साथ साथ कोई चीज़ आप दान करें। जैसे दान क्या करेंगे, शिव से जुड़ी हुई या चंद्रमा से जुड़ी हुई चीज़ों का आप दान कर सकते हैं, आप किसी पात्र का दान कर सकते हैं। इसके अलावा जैसे मिट्टी का पात्र हो गया, तांबे का पात्र हो गया, ये आप दान कर दीजिए। चांदी अगर आप कर सके तो छोटी सी चांदी का टुकड़ा आप दान कर दीजिए, या फिर अगर आप सफ़ेद चीज़ों का दान करना चाहें जैसे कि चावल है, चीनी है, बताशे हैं, दूध है, पनीर है, दही है, तो ये चीज़ों का आप दान करें, ये भी आपके लिए बेहतर रहेगा। तो ये कुछ चीज़ें आप कर सकते हैं जो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगी। इसके बाद आप घर पे आकर के अपने जो भी आपके नियमित रूप से कार्य हैं वो संपन्न कर सकते हैं, आराम से कर सकते हैं। और किसी भी तरह से, हाँ, क्योंकि इम्पैक्ट कहीं ना कहीं रहता है, जैसे कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले कहा था पंद्रह दिन का इम्पैक्ट तो रहता ही रहता है।
जी।
तो इसके अलावा कोशिश सबसे ज़्यादा आप ये करें कि अपनी वाणी पर संयम रखें। अगर आपने इस दौरान अपने मन को अपने दिमाग को शांत रख लिया तो आपसे बड़ा कोई इंसान हो ही नहीं सकता, क्योंकि आप हर एक चीज़ को नियंत्रित करेंगे। और ये नियंत्रित करेंगे कैसे? ये नियंत्रित करवाएंगे, कौन करवाएंगे? भगवान शिव। तो भगवान शिव की इसलिए उपासना ज़रूर करें, क्योंकि भगवान शिव की जो उपासना कर लेता है उसको किसी भी तरह की परेशानी नहीं आती, चाहे वो राहु हो, चाहे वो केतु हो, चाहे वो शनि हो। तो इसीलिए भगवान शिव की उपासना करें, उनका नाम जपते रहें।
Zee News.